अक्सर परिवार में ऐसा देखने को मिलेगा कि संपत्ति जो है, जमीन जो है, वो बड़े भाई के नाम पर चला गया। छोटे भाई को जो है हिस्सा कैसे मिलेगा, कैसे छोटे भाई को हक मिलेगा, क्या ये संभव है? अगर प्रॉपर्टी जो है बड़े भाई के नाम से दर्ज हो गया, यानी अगर भूमि सर्वेक्षण की बात करें तो ऐसा भी हुआ है, यानी पहले का जो है यानी वो पूर्वज के नाम पर है, यानी दादा के नाम पर है, और बाद में जो है यहाँ पर जो उनके बेटे के नाम से भूमि का सर्वे हुआ तो उसमें क्या हुआ कि उसमें बड़ा भाई का नाम दर्ज हो गया। अब छोटा भाई के नाम से जो है कुछ ही प्रॉपर्टी जो है ज्वाइंट में दर्ज हुआ, अधिकांश जो प्रॉपर्टी है वो बड़ा भाई के नाम से दर्ज हो गया। अब इसका अगर विवाद होता है, अभी अगर देखा जाए तो ब-, सब कुछ यानी जमीन जो भी है, यानी खेती जिस पर भी होती है, वो सारा जमीन बड़ा भाई के नाम पर दर्ज है और बड़ा भाई के नाम दर्ज है, लेकिन अब उनके जो बेटे हैं वो जमीन को बेचना शुरू कर दिए। उनको लगा ये मेरे पिता का नाम दर्ज है, हम इसको बेच देंगे, यानी पैसा ले लेंगे, अब ये जो मेरा यहाँ पर चाचा है मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। क्या होगा उस छोटे भाई को? छोटे भाई को हिस्सा कैसे मिलेगा? क्या ये संभव है? तो देखें हमारा कानून क्या कहता है कि अगर कोई पूर्वज की संपत्ति है तो उस पर सभी का समान अधिकार है। अब अगर पूर्वज की संपत्ति किसी एक भाई के नाम दर्ज हो जाता है तो भी जो भी उत्तराधिकारी हैं सभी का समान अधिकार होगा, इसलिए कि वो संपत्ति जो है वो पैतृक संपत्ति है। और पैतृक संपत्ति की अगर बात करें तो पैतृक संपत्ति में सभी का अधिकार जो होगा वो समान होगा, सभी का हक जो होगा वो बराबर होगा, यानी सभी बराबर के हकदार है पैतृक संपत्ति में। लेकिन अभी वर्तमान में तो जमीन का जो खतियान है वो बड़ा भाई के नाम से हो गया है, यानी खतियान जो है वहां पर बड़ा भाई का अगर नाम दर्ज हो गया है तो कानूनी तौर पर छोटे का भी अधिकार होगा। अब छोटा भाई को अगर अधिकार देने से इनकार किया जा रहा है, बड़ा भाई जो है छोटे भाई को हक अगर नहीं दे रहा है, तो उस केस में छोटे भाई के पास क्या-क्या विकल्प है उसको आप जरूर जान लें। और यहां पर यह जो है एक ऐतिहासिक फैसला भी है, यानी इस विवाद को लेकर जो supreme Court ने कहा, supreme Court ने कह दिया कि अगर कोई भी जो है ना पैतृक संपत्ति को जो है, है ना, supreme Court का कहना है कोई पैतृक संपत्ति को अगर बेच देता है किसी के हक को बेच देता है तो यानी हक पाने का जो है अधिकार खरीदार से भी है, यानी खरीदार जो है उस, उससे भी हक पाने का अधिकार है, हिस्सा पाने का अधिकार है। यानी अगर किसी व्यक्ति का हिस्सा जो है गलत तरीके से अगर बेच दिया जाएगा तो खरीदार से भी हिस्सा वापस लिया जा सकता है, यानी जो जमीन को खरीदा है उससे भी जमीन को छीना जा सकता है, जमीन को वापस प्राप्त किया जा सकता है। इसीलिए किसी का हक बेचेंगे तो सोच समझ कर बेचेंगे, अगर दूसरे का हक बेचेंगे तो आपको यानी खरीदने वाले को तो दिक्कत होगा ही, साथ में जो विक्रेता है उसको भी वो जमीन जो है यानी वापस देनी होगी, और हो सकता है उस पर आर्थिक जो है एक तरह तौर पर जुर्माना भी लगाया जाए, वो राशि भी भरना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर तो कागजात के तौर पर छोटा भाई का हक सो ही नहीं कर रहा है। यानी अगर बात करें जमीन का तो जमीन के जो खतियान है, यानी खतियान में ही नाम नहीं है, खतियान में नाम जो है यहाँ पर नहीं है। किसका नाम नहीं है? छोटा भाई का, यानी यहाँ पर बड़ा भाई का नाम दर्ज हो गया है। तो अब हक का दावा कर रहा है बड़ा भाई का जो एक तरह से बेटा है, बेटी है, पोता है, वो दावा कर रहा है और छोटा भाई को बेदखल कर रहा है, इसलिए कि कागजात छोटा भाई के नाम पर है ही नहीं, तो कागजात नहीं है, लेकिन जमीन इनको दिया गया था। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी बड़ा भाई का जो बेटा है, बेटी है, पोता है, वो क्या इनको बेदखल करने पर जो है वो यानी इनकी संपत्ति को, इनकी प्रॉपर्टी को बेच रहा है। इसलिए, इसलिए बेच रहा है कि इसलिए छोटा भाई का तो नाम ही दर्ज नहीं है, उनके नाम पर तो कागजात ही नहीं है, उनके पास तो सिर्फ दखल है। और दखल रहने से क्या होगा, आपके नाम कागजात नहीं है, आपकी प्रॉपर्टी को कोई खरीद ले अगर रहा है, खरीद करके दाखिल खारिज भी करा लिया और फिर आकर आपकी प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया, तो आप क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले छोटा भाई को अगर ऐसा देखें समस्या उत्पन्न अगर हो रहा है ना, इनको क्या करना है, सबसे पहले खतियान में अपना नाम को दर्ज कराना है, यानी खतियान में अपना नाम दर्ज कराना है, ठीक है, अपना नाम को क्या कराना है, दर्ज कराना है। क्या ये संभव है? बिल्कुल संभव है। यानी अगर खतियान में अपना नाम ये दर्ज कराना चाहते हैं तो इनको जो है यानी सिविल सूट करना पड़ेगा, है ना, सिविल सूट करने के बाद जो है, जो बड़ा भाई है उसको नोटिस भेजा जाएगा। पुराना जो दस्तावेज है जिसके आधार पर ये खतियान नया वाला तैयार हुआ है, उसमें देखा जाएगा कि किस किन का नाम जुड़ना चाहिए। तो एक तरह से सिविल सूट के बाद जो है आपको दिखाना होगा पुराना खतियान। पुराना खतियान से क्या होगा, नया में सुधार होगा, नया में सुधार होगा। सुधार होने के बाद क्या होगा, जो छोटा भाई है इनका नाम को क्या होगा, दर्ज कर दिया जाएगा, है ना, कर दिया जाएगा। तो ये पूरा प्रक्रिया होने वाला है। यानी छोटा भाई का नाम दर्ज कराने के लिए जो है छोटा भाई को सिविल सूट करना होगा, बड़े भाई पर केस फाइल करनी होगी। बड़े भाई पर केस फाइल करने के बाद जो है ना, इनको क्या करना होगा कि अपना दस्तावेज दिखाना होगा कि इनके पूर्वज का कौन सा कागजात है और वर्तमान में कौन से कागजात में किस प्रॉपर्टी का जो है इनका नाम नहीं चढ़ा है, यानी किस प्रॉपर्टी पर इनका नाम आया ही नहीं है। तो ये सभी दिखाने होंगे। और दिखाने के बाद जो है ना, यानी जब सारा कुछ स्पष्ट तरीके से देख लिया जाएगा, फिर फिर लगेगा कि नहीं इनका नाम तो छूट गया, अब यहाँ पर बड़ा भाई उसके बेटे पोते अब क्या कर रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, इनके साथ एक तरह से आप कह सकते हैं जालसाजी कर रहे हैं या आप कह सकते हैं बेईमानी कर रहे हैं। तो अब क्या होगा, जब जैसे ही कोर्ट का फैसला आएगा उस आधार पर इन इनका जो है एक तरह से पूरा नाम अब दर्ज हो जाएगा, हर जगह इनका नाम आ जाएगा और उनका जो एक जजमेंट है यानी वही उनका एक कागजात अब बन चुका है, ठोस कागजात बन चुका है, उस आधार पर अब कोई भी दावा नहीं कर पाएगा। इसके अलावे भी बड़े भाई छोटे भाई को लेकर बहुत सारा समस्या है। अगर आप supreme Court के फैसले को जानना चाहते हैं तो आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, वहां पर जजमेंट स्टोरी है, वहां पर जाएंगे तो इसका फैसला भी आपको देखने को मिलेगा कि भाई भाई का विवाद में जो फैसला हुआ है, यानी जो supreme Court ने क्या कहा है, वो जाकर आप देख सकते हैं। जजमेंट जो है पूरा पढ़ सकते हैं, केस नंबर के बारे में जान सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे लोगों के पास समस्या है, जैसे किसी का ये समस्या है कि पैतृक संपत्ति को बेचकर जो है बड़ा भाई ने अपने नाम से, यानी क्या करते हैं, अपने नाम से नाम से प्रॉपर्टी को खरीद लिया, पत्नी के नाम से प्रॉपर्टी के प्रॉपर्टी को खरीद लिया, ये बहुत सारे जो है समस्या उत्पन्न होते हैं। अब है कि अपने नाम से अगर ये प्रॉपर्टी खरीदते हैं और पत्नी के नाम से प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो क्या इसमें हम हक का दावा कर सकते हैं? हक का दावा करेंगे तो कैसे कर सकते हैं, उसके लिए क्या प्रक्रिया है, कैसे हम हक प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए कहाँ जाना होगा, क्या करना होगा, क्या नियम है, क्या कानून है। अब है कि पैतृक संपत्ति को बिना बेचे अपने नाम से प्रॉपर्टी लेना, पत्नी और पत्नी के नाम से प्रॉपर्टी लेना, उस पर किस प्रकार का दावा हो सकता है, समस्या ऐसा भी हो सकता है। यानी अगर इस प्रकार का जो भी समस्या है, अगर आप उस समस्या से जूझ रहे हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है। हम आपको बताएंगे आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए और कैसे आप अपना कानूनी तौर पर हक प्राप्त कर सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो जो वीडियो लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।